जैजवार स्वागत्याक्मन के न्यूस 36 चतिस गड़ के आवाजमा महवाक्मन के संगमनी रज खबर 36 के सुरुवात करवो बिलासपुर पोँचे स्वामी जगत गुरु संकरा चायर्य स्वामी अवी मुक्ते स्वरा अनंध बागे स्वर धाम वाले धिरेंद्र सास्तरी लले के बढ़का बयान गिये है दिव्य दर्बार वाला मनला चुनावती देश कहिस के चमतकार दिखाये वाला मन जोसी मठ जाके वहां के धसकत जमीला रोक के दिखाये तब उकर चमतकार ला मैं मान्यता देहूं अवकर जैजायकार करहूं धर्मांतरण के मुद्धा मा कहिस के धर्मांतरण के पक्षमा बोले वाला या वीरोत करे वाला के पाचु धार्मिक कारण नहीं है एकर पाचु राजनीतिक कारण है कि जिस कारण से किसी कारी को किया जाता है उस कारण को पूरा होना चाहिए विवाजन हुआ लंबा समय बीच लिया 25 साल का समय बीच लिया कि अम्रित महुत्सव हम लोग मना रहे हैं किस कारण से हुआ था मुहमद अली जिन्ना सहाब स्वतंत्रता संग्राम में मुस्लिम और हिंदू दोनों मिल करके लड़ रहे थे ना और दोनों चाहते थे कि अंग्रेज हमारे यहां से निकल जाए हम मिल करके साशन करेंगे वो क्या कारण था कि मुहमद अली जिन्ना सहाब ने यह कहा कि नहीं नहीं हमारा तो अलग बाट दो हम तो तुमारे साथ नहीं रह सकते हम इस्लामिक कंट्री बनाएंगे और उसमें रहेंगे और हम तब सुख का अनभव करेंगे तो सवाल यह है कि इस्लामिक कंट्री बनाएंगे तब सुख का अनभव करेंगे यह जब कहा गया तो इस्लाम को मानने वालों को उस जगह चले जाना चाहिए था अगर चले जाते तो बहुत अच्छा होता कि मुसल्मान मुसल्मान एक साथ रहते हिंदू हिंदू एक साथ रहते और यह एक्सपेरिमेंट भी हो जाता कि अलग अलग रह करके हम सुखी रह सकते हैं कि एक साथ रह करके लेकिन ये कहा गया कि हम मुसल्मान एक साथ रहेंगे इसलिए हमारी जगह बाट दो बाट दी गई लेकिन गए नहीं साथ यहां से अब आप समझिये कि मुसल्मानों के नाम पे उन्होंने एक अलग भुखंड ले लिया उसका नाम पाकिस्तान कर दिया और रह भी यहीं रहें तो यह दो बात हो गई ना अगर अलग आपने जैसे हमारा भाई है अगर हमारे साथ नहीं रहना चाहता है उसकी मर्जी है अब उसकी मर्जी का समान करते हैं अलग हो जाए अब उसने मकान बाट लिया और खेटी बाट ली तुकान बाट लिया, तो अब अपने में रहना चाहिए ना, बाट भी लिया, उस पर कबजा भी कर लिया, रहा हमारे गर में रहा है, ये कैसे होगा, तो हमारा ये कहना था, कि 75 साल हो गए, बहुत लंबा समय हो गया, अब आपको इस बारे में निर्ने करना चाहिए, कि मुसल और वो वो भी साथ में रहे, हमारा ये कहना, मुसल्मान अकेले रहेगा, ये उनकी जीद थी, हिंदूों ने कभी नहीं कहा था, कि हम उस्वनवानों के साथ नहीं रह सकते हैं, ये मुहमद अली जिन्ना ने मुसलिम लिग का नेता के रूप कहा था, और तब मुसल्मान के जमीन बाट ली, अगर वो जिस उद्देश से बटवारा हुआ था, अगर वो फूरा नहीं हुआ है, तो क्या 75 साल के बाद हमको फिर से एक बार पुन अदिक्षन नहीं करना चाहिए, कि भाई जिस कारण से कुछ हुआ था, अगर वो लक्षे हासिल नहीं होता है, और अग पलकों पर विशा करके उनको वाबस करें, दिखाओ ना चमतकार, हम लोग तो सारे देश की जनता चमतकार चाहती है, कि कोई चमतकार हो जाए, कहां हो रहा है चमतकार, एक नारियल जो पहले से हम लाए हैं, उसमें से हम चुनरी निकाल दें, आचा मान लो चुनरी नहीं, उससे सोना निकल जाए गोला, उससे जनता का क्या बला होगा, तो जो चमतकार हो रहे हैं, वो जनता की भलाई में अगर उनका कोई विनियोग हो, तो हम उनके जाए कि जाए कार करेंगे, नमस्कार करेंगे, और नहीं तो यह चमतकार जो है छलावा है, इससे ज़्यादा प प्रयास करते रहते हैं और जब तक कोई धर्मगुरु संद्न का नहीं आता है तभी तक इनका सब चलता है। कोई आके खड़ा हो जाए तो फीके हो जाते हैं तो इसी लिए कुछ आते हैं कि सनातन धर्मन पर चोट पहुंचायें लेकिन वो पहुंच नहीं बाती है इसलिए खत्रे में कुछ नहीं पाइना को शिशक खत्रे में डालने की हो रही है दिखिये हमारा यह कहना है कि यह जो धर्मांतरण हो रहा है चाहे वो छतीज़गड में हो चाहे कहीं दर्मांतरन धार्मिक कारण से नहीं हो रहा है, जो धर्मांतरन कराने वाले लोग हैं, वो भी इसके लिए नहीं करा रहा है, कि लोग धार्मिक रूप से उठ जाएं, उनका भी उद्देश राजनीतिक है, वो पुरे विश्व में अपना राज इस्थापित करने के लिए तो इसलिए धर्म का इससे कुछ लेना देना नहीं है ये राजनीतिक मामला है पहली बाश और दूसरी बात यह है कि अगर किसी राजने तक ने ये कह दिया कि धर्मान्तरन को अपने चमतकार से रोख दीजिए तो हम मान जाएं तो अच्छा ही कहा इसमें क्या करा भी अगर को चमतकार इस चेतर में दिखाओ नहीं तो हम कह रहे हैं कि अगर आपके पास ऐसी कोई अलोकिक सक्तियां आ गई हैं जिनसे आप जादूगर की तरह से जादू की छड़ी को बाद करके कुछ कर सकते हैं अचानक तो आप कर दीजिए हम लोग तो वैसा जादू नहीं जानते हैं वैसा चमतकार नहीं जानते हैं लेकिन अगर कोई है ऐसा चमतकारी पुरुष तो धर्मांतरन रोक दे तो लोगों की आत्मात्या रोक दे तो लोगों को घरों में जो जगड़े पसाद हो रहे हैं सुमती ला दे पूरा देश एक्तम दूसरे से प्यार आधर करने लग जाए जो वर्गों में विद्वेश हो रहे हैं उन वर्गों के विद्वेश को रोक दे ऐसा कुछ है जनता और राश्टर के लिए उपयोगी चमतकार करके कोई दिखाए ता हम उसको चमतकारी पूरस कह सकता है